बागेश और जिले के किसानों ने एक बार फिर अपनी मेहनत का लोहा मनवाया है क्रिशी और भागबानी के एक्षेतर में बागेश और जिले ने राश्ट्यस्तर पर पहचान बनाई है 66 में स्कॉच प्रेदियोगिता में कीवी उतपादन के लिए जिले को स्कॉच सिल्बर मेडल से नवा जा गया ये पुरस्कार नाश्ट्यस्तर प्रायजित एक कारिक्रम में जिले को प्राप्ट हुआ है जिलादिकारे ने इसे लेकर बड़ी उप्राप्टी बताते हुए किसानों और विभाग को बधाई दी है उसमें जो कीवी का प्रेडक्शन किया जा रहा था उसको स्कॉच अवार्ड मिला है स्कॉच अवार्ड की शुरुवाद साल 2003 में हुई इस अवार्ड भारत को बहतर रास्ट बनाने के लिए अतरिक्त प्रयाज करने वाले व्यक्तियों, परियोजनाओं और संस्थानों को प्रदान किया जाता है ये स्कौच फांडेशन के द्वाना हर साल आयुजित किया जाता है वर्दमान में बैगेश्वर जिले में लगबग 200 कुंतल कीवी का उत्पादन होता है और 2025 तक 1500 कुंतल कीवी की पैदावार का लक्ष रखा गया है कीवी को न तो जंगली जानबन नुकसान पहुंचाते हैं और नहीं ये जल्दी खराब होता है जिस बज़े से कीवी किसानों की आर्थकी को सुधारने में मदद कर रहा है और सबसे बड़ी बात है कि इसको जानवरों से निजाद मिल रही है जानवर इसको खाना ही रहे है और दूसरी चीज है उत्पादन करने के बाद कोई चीज हम उत्पादित करते हैं वो तुरंद खराब हो जाती है लेकिन कीवी जो है वो इसकी कीपिंग कैपिसीटी बहुत अच्छी है और इससे हमारे किसानों को अच्छा रेट भी मिल रहा है राश्टेस्तर पर एक जिला एक कीवी योजना में बागेशुर जिली को पुरसकार मिलने के बाद अब बागेशुर के किशान भी काफी ज़्यादा खुश है समबात 365 के लिए बागेशुर से हमारे की रिपोर्ट स्थाइब भी मिल रहा है